ETF investing में वैसे तो कम एक्सपेंस रेशियो लगता है, पर इसके अलावा ब्रोकरेज तो होता ही है, जिसके बारे में सभी जानते हैं। पर क्या आपको पता है कि इसके अलावा भी एक हिडन कॉस्ट होता है जिसका हमें पता ही नहीं चल पाता है कि ये कब और कैसे लग जाएगा। मजे की बात तो यह है कि ये ऐसा कॉस्ट है जो एनएसई की वेबसाइट पर भी खुले आम दिया गया है, पर इसके बारे में कोई बात ही नहीं करता है। जी हाँ, ये चीज है ETF impact cost और इसे सभी ETF इन्वेस्टर्स देते ही हैं जाने अनजाने में। आपको ETF investing और ट्रेडिंग के दौरान ये Impact Cost तो देना ही पड़ेगा, पर हाँ, इसे कम से कम रखा जा सकता है, वह हमारे हाथ में ही है। तो आज की इस सुपर इंफॉर्मेटिव वीडियो में हम बात करेंगे बेस्ट ETF investing strategies की, जहां पर हम कवर करेंगे कि किसी ETF में Impact Cost क्या होता है और कैसे उसे कम से कम रख करके आप अपने PROFITS को बढ़ा सकते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और समझते हैं Impact Cost को एक रियल लाइफ एग्जाम्पल से। मान लें आप एक भीड़ भरे बाजार में गए जहां पर आपको आम खरीदने हैं। आप एक दुकान में जाते हैं जहां पर बड़े ही फ्रेश आम रखे हैं और उनकी प्राइस लिखी है हंड्रेड रुपीज पर किलो। पर उस आम को खरीदने के लिए काफी भीड़ है, मतलब उसकी डिमांड काफी अधिक है। तो दुकानदार ने समय को देखते हुए उस आम के प्राइस को बढ़ा करके कर दिया वन जीरो फाइव रुपीज पर किलो। अब आप कहते हैं कि यहाँ तो सौ रुपए ही लिखा है, जो है इस आम का एक्चुअल या फिर आइडियल प्राइस, पर आपको वो दुकानदार एक सौ पांच रुपए का दे रहा है जो है ट्रेडेड प्राइस। तो दुकानदार कहता है कि लेना है तो लो, अभी तो ये इतने का ही बिकेगा क्योंकि अभी तो डिमांड अधिक है। तो अब अगर आपको वो आम चाहिए ही चाहिए तब आप उसे एक सौ पांच रुपए पर लेंगे, भले ही उसकी आइडियल प्राइस सौ रुपए ही क्यों ना हो। तो यहाँ पर आपका Impact Cost हुआ पांच रुपए प्रति किलो, और अगर आपने पांच किलो आम ले लिए तब टोटल Impact Cost हुआ फाइव इंटू फाइव यानी पच्चीस रुपए। तो अगर हम इसे टोटल वैल्यूज में देखें तब ये आएगा फाइव डिवाइडेड बाई हंड्रेड यानी पॉइंट जीरो फाइव या फिर पांच परसेंट का, समझे? तो यहाँ पर ETF Impact Cost से आपको क्या पता चलता है? सबसे पहला तो ये कि आप ये समझें कि Impact Cost का सीधा मतलब होता है ETF की लिक्विडिटी से। देखिए, ETF में लिक्विडिटी केवल ट्रेडिंग वॉल्यूम से ही नहीं बल्कि बिड आस्क स्प्रेड से भी पता की जाती है। बिड आस्क स्प्रेड क्या होता है और क्यों ETF में ये देखना काफी जरूरी होता है, उसके ऊपर मैंने एक डिटेल्ड वीडियो भी बनाई है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। यहाँ पर आप ये समझें कि ETF trading स्टॉक ट्रेडिंग से अलग होती है, क्योंकि ETF में एक्स्ट्रा यूनिट्स कभी भी क्रिएट की जा सकती हैं जो कि शेयर्स में नहीं होती। इसलिए अगर उस ETF में ऑथराइज्ड पार्टिसिपेंट्स मौजूद हैं तब कम से कम ट्रेडिंग तो होती ही रहेगी, भले ही वॉल्यूम्स कम हो। पर उसका एक घाटा यह हो सकता है कि उसके Impact Cost इस केस पे बढ़ जाएंगे। तो यहाँ पर आप शॉर्ट में समझें कि अगर Impact Cost अधिक है तब लिक्विडिटी कम है, या फिर बेचने और खरीदने वालों के प्राइस में काफी अंतर है। ये सब मैं आपको आगे एग्जाम्पल्स में समझाऊंगा। अब अगर आपको किसी ETF में हाई Impact Cost दिखा रहा है तो इसका मतलब है कि आपको खरीदने के लिए एवरेज Impact Cost के बराबर या फिर अधिक पैसा देना होगा। वहीं पर बेचने पर Impact Cost के बराबर या फिर कम पैसे में बेचना होगा, समझे? वहीं पर अगर Impact Cost अगर कम है तब यह बढ़िया माना जाता है, क्योंकि ये जीरो तो नहीं होगा, पर हाँ कम से कम तो रखा ही जा सकता है। तो अब देखिए, अगर आप किसी भी ETF में ट्रेडिंग या फिर इन्वेस्टिंग करते हैं तब आपको ये सब कॉस्ट लगती है, यानी ETF trading cost बराबर एक्सपेंस रेशियो प्लस ब्रोकरेज और अदर चार्जेस, जिसमें सारे चार्जेस इंक्लूडेड हैं। इसके अलावा जो हमने यहाँ पर बात किया यानी Impact Cost, अब यहाँ पर Impact Cost कोई नहीं जोड़ता है, ना ही इस पर ध्यान देता है, तो आपको इस चीज पर भी ध्यान देना है। मान लें अगर आपने किसी ETF में एक बार लमसम इन्वेस्टमेंट कर दिया जिसका Impact Cost एवरेज है, न अधिक कम न ज्यादा, तब तो ठीक है। पर अगर मान लें आपने उसमें फ्रीक्वेंट ट्रेडिंग करी या फिर मंथली एसआईपी करी, तब तो ये Impact Cost हमेशा एडअप ही होता रहेगा, जिससे आपका ओवरऑल रिटर्न्स कम होता जाएगा। कुल मिलाकर के यह कहना है कि आप ETF के Impact Cost पर जरूर ध्यान दें, ETF investing और खास करके ETF trading के समय और अपने ओवरऑल रिटर्न्स को इंप्रूव करें। अब आइए जानते हैं कि Impact Cost की वैल्यू को आप कहां पर देख सकते हैं और इसे कैसे समझ सकते हैं। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ETF Impact Cost को आप एनएसई की वेबसाइट से देख सकते हैं और आगे से आपको इसे देखना ही है, ये आप अपनी रूटीन प्रैक्टिस में ले लें। तो चलिए अभी कुछ ETF देखते हैं और समझते हैं उनके Impact Cost को। तो आपके सामने है पहला ETF गोल्ड 20 और ये फ्राइडे का डेटा है 250 का। इसमें आप सबसे पहले चेक करें उसका वॉल्यूम जो आ रहा है तकरीबन 86 लैक्स के आसपास, जो काफी बढ़िया है। अब यहाँ पर आप देखें इसका Impact Cost जो आ रहा है 0.02, जो बहुत ही कम है और बेस्ट ऑफ द बेस्ट है। आप समझिए कि इसका वॉल्यूम काफी बढ़िया है और चूंकि इसमें बायर्स और सेलर्स अधिक हैं, इसलिए मनमाने दाम की कोई मोनोपोली नहीं है, इसलिए Impact Cost कम हो गया है। अब आप यहाँ सबसे पहली बिड आस्क स्प्रेड देखें, करंट मार्केट प्राइस है 60.87 और हाई लिक्विडिटी के कारण आप इसे सेम प्राइस पर खरीद सकते हैं। देखिए आस्क है 60.87 जो आमतौर पर अधिक ही रहता है करंट मार्केट प्राइस से, और बिड देखिए जो है 60.86 और इसमें बिल्कुल ना के बराबर अंतर है। इसी तरह से आप इस टेबल में नीचे तक जाएं तो आप पाएंगे कि इसमें बिड आस्क में बहुत बड़ा मार्जिन नहीं है, इसलिए इसका एवरेज Impact Cost काफी काफी कम है। अब इस Impact Cost का यह मतलब है कि आपको बाइंग के समय मैक्सिमम बार ऑन एन एवरेज 0.02 पॉइंट्स अधिक प्राइस पर खरीदना होगा या फिर बेचते समय 0.02 पॉइंट्स कम पॉइंट्स पर बेचना होगा, जो कि एक्सेप्टेबल है। अब अगला एग्जांपल देखिए MON 100 ETF।
जिसका ट्रेडेड वॉल्यूम है साढ़े तीन लाख के आसपास। पर यह गोल्ड बीस के जैसा नहीं है, पर फिर भी इसकी इंपैक्ट कॉस्ट काफी बढ़िया है, यानी पॉइंट जीरो फोर, क्योंकि आप इसका बिड आस्क स्प्रेड देखें जो कम ही है, इसीलिए इंपैक्ट कॉस्ट भी कम है। तो हमें ऐसे ही बेस्ट ETFs को खोजना है। हालांकि ध्यान दें, यहाँ पर जो भी ETF बताए जा रहे हैं वह केवल एग्जाम्पल्स के लिए हैं और उनमें मेरी कोई निवेश की राय नहीं है। वैसे बेस्ट ETF खोजने के लिए और भी कई क्राइटेरिया हैं जो मैं अपनी वीडियोस में लगातार बताता ही रहता हूँ। अब एक और ETF देखिए, IT बीस, जिसका इंपैक्ट कॉस्ट काफी कम है 0.04 और इसका वॉल्यूम भी बढ़िया आ रहा है, तकरीबन 66 लाख के आसपास। आप वीडियो को पॉज करके बाकी डिटेल्स और बिड आस्क स्प्रेड देख सकते हैं। अगला ETF है मिराए एसेट का निफ्टी मिड कैप 150, जिसका इंपैक्ट कॉस्ट अब थोड़ा सा बढ़ गया है और वह हो गया है 0.11। तो देखिए 0.04 से 0.11, पर यह फिगर अभी भी बढ़िया है। आगे हम समझेंगे कि कितने वैल्यूज तक के इंपैक्ट कॉस्ट को अच्छा माना जाता है। देखिए वैसे तो इसका वॉल्यूम काफी बढ़िया है 8.8 लैक्स, पर इसका इंपैक्ट कॉस्ट देखिए 0.11। आपने देखा होगा कि MON 100 में केवल 3.4 लैक्स का वॉल्यूम होते हुए भी इंपैक्ट कॉस्ट था 0.04, पर यह मिराए एसेट का वॉल्यूम अभी अधिक है, तब भी इंपैक्ट कॉस्ट क्यों अधिक है? उसका कारण है बिड आस्क स्प्रेड। देखिए ये वाला यहाँ पर बिड और आस्क में 0.3 का अंतर है, जो पहले बताए गए ETF के बिड आस्क से अधिक है, समझिए आप। इसी तरह से आप नीचे जाकर के इस बिड आस्क की टेबल में बाकी अंतर को भी समझ सकते हैं। अब ये देखिए मिराए एसेट का Nifty small cap 250 momentum quality 100 ETF, जो सबका हॉट फेवरेट है। देखिए वॉल्यूम है 4.6 लाख और इंपैक्ट कॉस्ट 0.14, और यहाँ भी बिड आस्क स्प्रेड देखें अंतर है 0.8 का। अब आप इसके बाकी नीचे वाले भी बिड आस्क स्प्रेड देख सकते हैं। अब एक बार फिर से कम इंपैक्ट कॉस्ट 0.03 निफ्टी 20 का है, जो निफ्टी 50 इंडेक्स में इन्वेस्ट करता है। वॉल्यूम है तकरीबन 35 लाख के आसपास का। अब ध्यान दीजिए, आपने निफ्टी 20 देखा जिसका इंपैक्ट कॉस्ट था 0.03। अब देखिए सेम निफ्टी 50 इंडेक्स में इन्वेस्ट करने वाला एक और ETF Invesco India Nifty ETF, जिसका इंपैक्ट कॉस्ट है 1.24। बाप रे, इतना अधिक। देखिए यहाँ तो कोई वॉल्यूम ही नहीं आ रहा है और ये बिड आस्क के बीच में अंतर देखिए, खासकर ये सेकेंड लास्ट वाला कितना अधिक अंतर है। तो ऐसा ना समझे कि इंडेक्स इन्वेस्टिंग करनी है तब कोई भी ETF ठीक रहेगा, पर ऐसा बिल्कुल नहीं है। अब एक और ETF देखिए, कोटक का कंजम्पशन ETF, जिसका इंपैक्ट कॉस्ट है 1.41। सोचिए अगर आप ऐसे ETF में इन्वेस्ट करेंगे या ट्रेड करेंगे तब आपका कितना अधिक एक्स्ट्रा पैसा लगता जाएगा। यहां पर आपको लग रहा होगा कि पहला ट्रेड तो ठीक है, जहां पर बिड आस्क स्प्रेड ठीक दिख रहा था 108.5 और 108.7, पर नीचे भी तो देखिए, क्योंकि इंपैक्ट कॉस्ट इन सब का एवरेज होता है। ये लास्ट वाला देखिए 107.77 का बिड और 109.35 का आस्क, जहां पर करंट मार्केट प्राइस है 108.67। तो मैं उम्मीद करता हूं कि अब तक आपको इंपैक्ट कॉस्ट का पूरा गणित समझ में आ गया होगा। अब आइए समझते हैं कि Impact Cost की वैल्यूज को आप कैसे इंटरप्रेट कर सकते हैं, यानी कितने तक की वैल्यूज को अच्छा माना जा सकता है। देखिए, ETF investing के समय आपको पूरे बिड आस्क स्प्रेड को छानने की जरूरत नहीं है, बल्कि बिड आस्क स्प्रेड की इन वैल्यूज को देखने से ही काम चल जाएगा। मैंने पूरे लिस्टेड ETFs को एक एक्सेल में डाउनलोड किया, फिर सभी के Impact Cost को स्टडी किया और साथ ही साथ उसके वॉल्यूम्स और बिड आस्क स्प्रेड को भी देखा। तो मेरे हिसाब से आप इन वैल्यूज को कंसीडर कर सकते हैं। देखिए, अगर किसी ETF की Impact Cost 0.01 से लेकर के 0.1 तक आ रही है तब वह बेस्ट है। वहीं पर 0.1 से लेकर के 0.15 तक बढ़िया मानी जा सकती है और 0.15 से लेकर के 0.25 तक भी ठीक है। पर हाँ, अगर Impact Cost 0.25 से ऊपर जा रही है तब उस पर आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा अगर आप फ्रीक्वेंट ट्रेड करने वाले हैं या फिर एसआईपी मोड से इन्वेस्ट करने वाले हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि ये एक एक्स्ट्रा चार्ज के जैसा है जो रेकरिंग हो जाता है और आप जितने अधिक ट्रेड्स लेंगे वो उतना ही अधिक आपके टोटल कॉस्ट में ऐड होता जाएगा। पर अगर आप एक लमसम ढंग से इन्वेस्ट कर रहे हैं तब आप अपने हिसाब से Impact Cost को चुन सकते हैं कि आपके लिए कितना बेहतर है और आप कितना अधिक Impact Cost चाहते हैं। तो मेरे हिसाब से ये Impact Cost असेसमेंट भी एक बेस्ट ETF investing strategies के अंतर्गत आता है। पर इसके अलावा भी और भी कई फैक्टर्स हैं जिसे आपको ETF investing के दौरान ध्यान में रखना चाहिए, जिसके बारे में आप जान सकते हैं इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में।